नमस्कार, मैं आर डी भारती और आप देख रहे हैं BIHARI SULTAN. सबसे पहले मैं अपने दर्शकों को जय भीम कहना चाहूँगा और आज का ताज़ा अपडेट्स बहुजन समाज पार्टी में जो करीबी नेता है उन्होंने कुछ सवाल किए हैं। मैं आपको बता दूं कि 2007 में जब बहुजन समाज पार्टी की सरकार थी उत्तर प्रदेश में, और वहां पे सचिव हुआ करते थे कुंवर फतेह बहादुर सिंह, जो आईएएस अफसर थे और बसपा के काफ़ी करीबी सचिव थे। उन्होंने अपनी आईएएस की नौकरी छोड़कर बसपा ज्वाइन किया और बहन मायावती जी के काफ़ी नज़दीकी, काफ़ी करीबी नेता माने जाते हैं। उन्होंने एक प्रश्न किया, एक बहुत बड़ा प्रश्न, जब दानिश अली जी को लोकसभा के सदन का नेता से हटाकर रितेश पांडे को जब नेता बनाया गया तो बहन मायावती जी ने यह कहा कि सामाजिक सामंजस्य को बनाने के लिए हमने ये काम किया है, क्योंकि उत्तर प्रदेश के जो मुनकाद अली जी हैं प्रदेश अध्यक्ष हैं और अल्पसंख्यक समुदाय से आते हैं, और रही बात ये कि रितेश पांडे जी सवर्ण हैं, इसलिए इनको हमने बनाया है ताकि सामाजिक सामंजस्य बना रहे। परंतु कुंवर फतेह बहादुर सिंह का कहना यह है कि ये मेरी असहमति नहीं, लेकिन जवाब चाहिए। अगर लोकसभा में रितेश पांडे जी सदन के नेता हैं और राज्यसभा में सतीश मिश्रा जी सदन के नेता हैं, तो दोनों जगह ब्राह्मण ही क्यों? बहुजन समाज के नेता सदन के नेता क्यों नहीं बन सकते? बहन मायावती जी इसका भी खुलासा कर दें, इसका भी जवाब दे दें। रही बात ये कि जो उनके करीबी नेता हैं सवाल तो करेंगे, अगर हर सवाल पर यह डर हो कि पार्टी से बाहर कर दिया जाएगा तो लोग गलत को गलत और सही को सही नहीं बोल पाएंगे। रही बात ये, आज इन प्रश्नों में बहुजन समाज का प्रश्न छुपा हुआ है। बहुजन समाज बहन मायावती जी से आशा भरी निगाहों से देखता रहता है। अगर आप बहुजन समाज के लोगों को इग्नोर करेंगे या सामाजिक सामंजस्य को बनाए रखने के लिए बहुजन समाज अगर पीछे धकेला जाए तो यह कोई इंसाफ नहीं। बहुजन समाज ये इंसाफ की मांग करता रहेगा। हर जगह से प्रश्न होते हैं, लेकिन अब तो करीबी नेता प्रश्न करने लग गए हैं। रही बात ये, आप सबको जोड़ कर चलिए, परंतु किसी एक को इतना ऊंचा मत कर दीजिए या इतना लिफ्ट ना दे दीजिए ताकि दूसरा समाज अपने आप को दबा हुआ महसूस करे, कुचला हुआ महसूस करे। अब यहां बात दबने और कुचलने की नहीं है, बात यह है कि जब हम जानते हैं कि दो सदन है, राज्यसभा और लोकसभा, तो राज्यसभा में बाद में जाती है फैसले होने के लिए, लोकसभा में पहले डिस्कस होता है। अगर आपने रितेश पांडे जी को बनाया है तो वहां जो है आप राज्यसभा में किसी बहुजन समाज के नेता को सदन का नेता बना दीजिए, तभी तो सामाजिक सामंजस्य होगा। इस तरह से अगर दूर के नेता सवाल करते हैं तो प्रश्न यह उठता है वो किसी न किसी दल में मिला हुआ हो, लेकिन अब आपके करीबी नेता सवाल करने लग गए हैं। रही बात ये कि जितना भी राजनीतिक दल है सबको अपना अपना विचार रखने का जो है उसको अधिकार प्राप्त होता है। हर नेता अपना अपना विचार रखेगा, मानना और नहीं मानना जो है राजनीतिक दल के अध्यक्ष के पास होता है। परंतु ये ज्वलंत सवाल हैं। बहुजन समाज के लोग हजारों वर्षों से अपने आप को दबे कुचले पाए गए हैं और जब बहुजन समाज पार्टी का शासन आता है, जब बसपा अध्यक्ष कोई कार्य करते हैं तो बहुजन समाज की एक आशा भरी निगाहें होती है कि अब हमें कद्र होगी, अब हमें कोई न कोई जगह मिलेगा। अगर जगह नहीं मिलता है तो सवाल लाजमी है, सवाल तो बनता है। अब इन सवालों के जवाब बहन मायावती जी को देना चाहिए और समय से पहले देना चाहिए, तभी बहुजन समाज पार्टी को लगेगा कि उसमें जो है लोकतंत्र है, सबकी बात सुनी जाती है। आप बने रहिए BIHARI Sultan चैनल के साथ, हम आपके लिए सटीक खबरें लेकर आते रहेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय भीम, जय भारत।